Hello friends, Minakshi boutique में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम ये पफ वाला क्विल्ट gadda बनाने वाले हैं। बहुत ही आसान तरीके से, वो भी पुराने कपड़ों से, सिलाई के बचे हुए कतरनों से, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने ये पुराना कपड़ा लिया है। ये एक पुरानी शर्ट है जिसकी कॉलर ख़राब हो चुकी है। आप इसे बनाने के लिए कोई भी पुराना कपड़ा ले सकते हैं, कोई भी पुरानी कुर्ती हो या फिर कोई भी पुरानी बेडशीट हो। इसके लिए मैंने दो स्क्वायर पीस कट की है कार्डबोर्ड की। ये फोर इंच का स्क्वायर पीस है और ये फाइव इंच का स्क्वायर पीस है। इसी मेज़रमेंट के हिसाब से हमें फैब्रिक को कट करना है। तो अब हम इसके फैब्रिक को कट कर लेते हैं इसी मेज़रमेंट से। तो इस तरह से हमें पहले साइड की सिलाई को कट करके हटा लेंगे ताकि आसानी हो कट करने में। ये जो साइड वाली सिलाई है इसे हम कट करके हटा लेंगे तो बहुत ही आसानी से हमारे स्क्वायर पीस निकल के तैयार हो जाएंगे। तो अपने चॉइस से आप कट कर सकते हैं। कुछ फोर इंच की पीस कट करनी है और कुछ हमें फाइव इंच की पीस कट करनी है। तो ये हमने फोर इंच का पीस कट किया है इस तरह से। ये देखिए हमने सारे पीस को कट कर ली है। कुछ हमने फाइव इंच का कट किया है, कुछ हमने फोर इंच का। ये देखिए हमारा फाइव इंच का पीस है और ये भी फाइव इंच का है और ये हमारा फोर इंच का पीस है। और अब हम एक फाइव इंच का पीस लेंगे और एक फोर इंच का पीस लेंगे। बाकी सारे पीस को साइड कर देते हैं। तो इस तरह से हमें फोर इंच के पीस को नीचे की तरफ से रखना है और इस तरह से किनारे से मिलाते हुए एक पिन लगा लेना है और दूसरी साइड भी किनारे से मिलाते हुए एक पिन लगा लेना है। और बीच की साइड में जो एक्स्ट्रा है, जो एक इंच एक्स्ट्रा हो रहा है, उस तरह से प्लेट बैठाते हुए हमें इस तरह से इसके ऊपर से सिलाई लगाना है। उसी तरह से हम दूसरी साइड भी किनारे से मिला लेंगे और बीच में जो एक्स्ट्रा हो रहा है एक इंच का, उसके ऊपर हम प्लेट बैठाते हुए पिन से सेट कर लेंगे। इसी तरह से हम तीसरी साइड भी इसी तरह से तैयार कर लेंगे, किनारे पे पिन से मिलाते हुए, और बीच का जो एक्स्ट्रा है एक इंच का, उस पर हम प्लेट बैठा लेंगे। तो हमें इस तरह से तीन साइड में सिलाई लगानी है और एक साइड से ओपन रखना है, खुला रखना है। इसी तरह से हमें सारे पीस को तैयार कर लेना है। तो आप अपने पसंद से कोई भी कलर का कंट्रास्ट में बना सकते हैं या फिर आप सेम कलर की भी बना सकते हैं। तो इस तरह से मैं ये दो कलर की बना रही हूँ, एक ग्रीन की और एक येलो की कंट्रास्ट में। तो इस तरह से हमें तीन तरफ से सिलाई लगा के तैयार कर लेना है सारे पीसों को। और देखिए इस तरह से मशीन पे हम सिलाई लगाएंगे तो सारे पीस को पहले हटा लेते हैं और किनारे से मिलाते हुए हमें सिलाई लगाना है और बीच में एक्स्ट्रा जो भी है एक इंच का है तो उस पर हम सिलाई लगा लेंगे। जब हम किनारे को मिला के पकड़ेंगे ना तो बीच में एक्स्ट्रा पे हमें प्लेट बना बैठा देना है। तो ये देखिए सिलाई लग के तैयार हो गया है। इसी तरह से हमें सारे पीस को भी तैयार कर लेना है। किनारे को मिलाएंगे तो बीच का एक्स्ट्रा एक इंच का हमें प्लेट बना लेना है।
और तीन साइड से हमें सिलाई लगाना है और एक साइड से हमें ओपन छोड़ना है। तो ये हमारा पीस बन के तैयार हो गया है। इसी तरह से मैंने सारे पीसेस को तैयार कर ली है। तीन साइड से सिलाई लगाई है और एक साइड से ओपन छोड़ा है। और ये मेरे पास सिलाई से बची हुई कुछ कतरन है। ये काफ़ी सॉफ्ट होती है कॉटन के जैसी और बहुत ही यूजफुल होती है। तो मैं इसमें फिल करूँगी। आप चाहे तो इसमें पुराने पिल्लों की कॉटन भी फिल कर सकते हैं। तो इसे हम अच्छी तरह से इसमें भरते हुए इसमें फिल कर लेंगे। ये देखिए मैंने इसमें फिल कर ली है। और अब हम इसमें इसके सिलाई लगाएँगे किनारे पे। तो इस तरह से बीच में एक प्लेट देते हुए इसको पिन लगा के सेट कर लेंगे। उसके बाद इसके ऊपर से सिलाई लगाएँगे। इसी तरह से हम सारे पीस में इस तरह से कतरन को फिल कर लेंगे। अब हम सिलाई लगाएँगे। तो इस तरह से हम किनारे पे जब सिलाई लगाएँगे तो बीच में जो एक इंच का एक्स्ट्रा है वहाँ पे हमें प्लेट बैठाते हुए सिलाई लगा लेना है। ये देखिए काफ़ी फ्लफी और स्पंजी बना है, बहुत ही अच्छा बना है। इसी तरह से हम सारे पीस को भी तैयार कर लेंगे। ये देखिए मैंने सारे पीसेस को तैयार कर ली है। और अब हम इसे इस तरह से सेट कर लेंगे मैच करते हुए। ये मैंने दो कलर में बनाई है तो इसीलिए मैंने इस तरह से एडजस्ट करूँगी, एक ग्रीन कलर की और एक येलो कलर की। इस तरह से हम इसे एडजस्ट कर लेंगे। ये देखिए हमने ये इस तरह से सेट कर लिया है, इसे एक दूसरे के साथ एडजस्ट कर लिया है। और अब हम इसे सिलाई करेंगे। तो इस तरह से हमें एक दूसरे के साथ इसे अटैच करना है, पूरे में सिलाई लगा के तैयार करना है। बाकी सारे पीस को साइड कर देंगे और एक एक पीस को हम इस तरह से सिलाई लगाएँगे। आप चाहे तो इसमें सिलाई मशीन से भी सिलाई लगा सकते हैं। तो मैं इसे हाथों से ही सिलाई लगाऊँगी। हाथों से भी सिलना बहुत ही आसान है। तो इस तरह से हमें दोनों किनारों को मिलाते जाना है, दो पीस को लेना है और दोनों पीस के किनारे को मिलाते जाना है और सिलाई लगाते जाना है। देखिए सिलाई लग के तैयार हो गई है और अब हम इसमें एक और पीस अटैच करेंगे। तो इस तरह से किनारे से मिलाते हुए सिलाई लगाएँगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है और इस तरह से हमारे सारे बचे हुए कतरन भी यूज हो जाते हैं और बहुत ही स्पंजी और बहुत ही फ्लफी बनते हैं। ये देखिए हमने सिल के तैयार कर ली है। इसी तरह से हमने सारे पीसेस को भी ज्वाइंट कर ली है, सिलाई लगा के तैयार कर ली है। और अब हम इस तरह से इसकी सिलाई करेंगे, साइड से मिलाते जाएँगे और सिलाई लगाते जाएँगे।
इस तरह से हम किनारे को मिलाएँगे और इसमें भी सिलाई लगा लेंगे। फिनिशिंग से मिलाते जाएँगे और किनारे को पकड़ते जाएँगे और सिलाई लगाते जाएँगे। इस तरह से हमें देखते जाना है कि किनारे से किनारे को मिला लेना है और मिला के सिलाई लगाते जाना है फिनिशिंग से। ये बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाती है और सर्दियों के लिए बहुत ही यूज़फुल है फ्रेंड्स। इसे हम फर्श पे रख के भी बैठ सकते हैं या फिर इसे चेयर पे भी रख सकते हैं और अपने हिसाब से आप इसे बड़ा या छोटा भी बना सकते हैं। आप जितनी बड़ी बनाना चाहते हैं, जितनी छोटी बनाना चाहते हैं, बना सकते हैं। और इसमें अब हम एक और पीस ज्वाइंट कर लेंगे। इसी तरह से हम सारे पीस को ज्वाइंट कर लेंगे। ये देखिए हमने पूरे में सिलाई लगा के तैयार कर ली है। ये देखिए बैक साइड से कुछ इस तरह से है और ये काफ़ी अच्छा बन के तैयार हुआ है। अब हम इसके बैक साइड को कवर करने के लिए इस तरह से एक फैब्रिक ले लेंगे। आप इसमें कोई फैब्रिक ले सकते हैं। तो ये मेरे पास ब्लाउज पीस का बचा हुआ टुकड़ा था और साइड से हम डेढ़ या दो इंच एक्स्ट्रा रखेंगे और इसे हम इस तरह से फोल्ड करते हुए पाइपिंग बना लेंगे। ऐसे फोल्ड करते जाएँगे और किनारे से मिलाते हुए सिलाई लगाते जाएँगे। आप चाहे तो इस पर भी सिलाई मशीन से भी सिलाई लगा सकते हैं, लेकिन ये हाथों से लगाना भी बहुत ही आसान होता है। तो इस तरह से हम किनारे से पकड़ते जाएँगे और ये गद्दे के साइड को भी हम देखते जाएँगे कि ये कहीं छूट तो नहीं रहा है। तो इस तरह से हम मिलाते जाएँगे और मिलाते हुए सिलाई लगाते जाएँगे। देखिए कितनी फिनिशिंग से सिलाई लग के तैयार हो रही है। आप इसके बैक साइड में लगाने के लिए भी कोई भी पुराना फैब्रिक भी ले सकते हैं, किसी पुरानी बेडशीट का या फिर कोई पुरानी कुर्ती का कोई भी फैब्रिक लगा सकते हैं इसमें। तो ये मेरे पास पुराने, ये मेरे पास ब्लाउज पीस का एक टुकड़ा बचा हुआ था, तो उसी को मैंने यूज किया है बैक साइड में। इसी तरह से घुमाते हुए हम दूसरे साइड में भी पाइपिंग बना के तैयार कर लेंगे और साइड पे अच्छे से लॉक कर देंगे। ये देखिए हमने चारों साइड से पाइपिंग को फिनिश कर लिया है और कितना स्पंजी और फ्लफी बन के gadda तैयार हो गया है, वो भी पुराने कपड़ों से और कतरन से जीरो कॉस्ट में। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है, थोड़ी सी भी यूजफुल लगी है, तो प्लीज़ इसे Like कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।